डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल Jyotish आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 16 April 2023 संडे यानी कि रविवार के दैनिक Rashifal के बारे में। सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में ओम सूर्याय नमः अवश्य लिख के जाएगा। पंचांग इस तरह से है: तिथि एकादशी, नक्षत्र शतभिषा, योग शुक्ल, कर्ण बाव और वार रहेगा रविवार, कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 5:56 AM पे उदय होकर अस्त होंगे 6:48 PM पर। चंद्रमा कुंभ में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा शतभिषा और सूर्य महाराज मेष में रहेंगे, उनका नक्षत्र रहेगा अश्विनी। विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त 4:27 AM से 5:12 AM, Abhijit मुहूर्त 11:56 AM से 12:48 PM और अमृत काल 9:26 PM से 10:55 PM। अशुभ मुहूर्त राहु काल 5:11 PM से 6:48 PM और गुलिक काल 3:35 PM से 5:11 PM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार शिव चालीसा का या सूर्य चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष दिन शुभतापूर्ण दिख रहा है, भाग्यशाली दिख रहा है। आ, बस थोड़ा सा अपने विचारों में खुलापन लाइए, अपने आप को सीमित मत कीजिए, अपने आप को नेगेटिव मत कीजिए। दिन भाग्यशाली है, सौभाग्यशाली है। इन्वेस्टमेंट भी करी जा सकती है, घर में पैसा भी आता हुआ दिख रहा है। करियर थोड़ा सा ऑफिस पॉलिटिक्स से बच के रहें, आज दिख रहा है कि कुछ ऐसा हो सकता है। बिजनेस, अपने बिजनेस के रिकॉर्ड्स चेक कीजिए, डिटेल्स चेक कीजिए, खर्चा कहाँ बढ़ रहा है, कहाँ पे लॉस हो रहा है, इस सबको आज चेक कीजिएगा। लव लाइफ, एक दूसरे के नेचर को समझने के लिए बहुत अच्छा दिन है। वैवाहिक जीवन, आपसे यही कहूँगा कि अगर एक ही चीज़ पर बहस हो जा रही है तो चीज़ों को थोड़ा आ, उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर कर आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। ऐसा लग रहा है कि सब कुछ स्ट्रक हो गया है, रुक गया है। स्टूडेंट्स, आप समझिए कि किस चीज़ पर फोकस करना है। सेहत, डायबिटीज़ जिनको है थोड़ी दिक्कत बढ़ेगी। सर्वाष्टक में आपका भाग्य स्थान बली है तो दिन भाग्यशाली दिख रहा है। उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का दो बार पाठ करके सूर्यदेव को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका 1, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। टॉरस, वृषभ, थोड़ा अनिश्चितता आज का दिन लेकर आ सकता है। अपनी ऊर्जा को सही डायरेक्शन में लगाइए। अपनी वाणी में भी आज बहुत सौम्यता रखिएगा, क्योंकि वाणी की कटुता के कारण आज थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। ज़्यादा सोचेंगे, थोड़ा सा कंसंट्रेशन भी आपका भंग रहेगा कई बार, तो कोशिश ये कीजिएगा कि अपने आप को आज सरल रखें और ज़्यादा चीज़ों पर आपको ध्यान नहीं लगाना, जितना कम चीज़ों से या कम चीज़ों में इन्वॉल्व रहेंगे उतना अच्छा रहेगा। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल मत कीजिएगा आज, अपने ऊपर विश्वास थोड़ा कम होता हुआ दिख रहा है, इस पर काम कीजिए। करियर, अपने काम से काम रखिएगा आज। बिजनेस, यहाँ पे चीज़ें अच्छी दिख रही है, पैसा आ सकता है। लव लाइफ, नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है और जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए भी आज का दिन अच्छा ही दिख रहा है। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम दिख रही है, कंपैटिबिलिटी इश्यूज बहुत हर लेवल पर दिख रहे हैं। स्टूडेंट्स, आपको और ज्ञान अर्जित करना पड़ेगा। अभी भी ऐसा दिख रहा है कि जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके बारे में पूर्ण ज्ञान आपको नहीं है। सेहत के हिसाब से, पेट के रोग, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है, तो थोड़ी अनिश्चितता अवश्य आएगी। उपाय यह है कि ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करते हुए सूर्यदेव को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। जेमिनाई, मिथुन, आज का दिन आपके लिए वैसे ठीक ही है, थोड़ा जल्दबाजी से बचिएगा। आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि जीवन में अगर बदलाव लाने हैं तो उसके लिए कुछ करना भी पड़ेगा, केवल सोच सोच कर कुछ नहीं होने वाला। थोड़ा सा एक्शन ओरिएंटेड रहिए, अपनी ऊर्जा को सही डायरेक्शन में आप नहीं लगा पा रहे। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। आज जजमेंटल कमेंट्स किसी पे बिल्कुल भी पास मत कीजिएगा, वो आपको मुश्किल में डालेगा। जहाँ तक करियर की बात है, अगर आपको कुछ बड़ा करना है अपने कार्य क्षेत्र में तो अब वो समय आ गया है बहुत जहाँ पे आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। डिसीजन नहीं ले पा रहे कि जॉब चेंज करनी है, नहीं करनी, करनी है तो क्या-क्या चेंजेस लाने हैं, कब करनी है, कब स्टार्ट करना है, ये डिसाइसिव थोड़ा रहिए तभी आगे बढ़ पाएंगे। जहाँ तक बिजनेस की बात है, थोड़े लॉसेज हो सकते हैं तो बहुत अच्छा दिन तो नहीं कहूँगा। लव लाइफ, अगर प्रॉब्लम आ रही है तो बातचीत कीजिए, बहुत चीज़ें बातचीत से सॉल्व हो जाती हैं। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे थोड़ा पेशेंस आपको दिखाना पड़ेगा। स्टूडेंट्स, बहुत कुछ और बदलाव आ रहे हैं आने वाले समय में, लेकिन उनके लिए तैयार आप शायद नहीं हैं, तो थोड़ा सा अपने रेडीनेस पर ध्यान दीजिए कि जो भी महत्वपूर्ण कार्य आ रहे हैं, कोई एग्ज़ाम आ रहा है, क्या आप उसके लिए रेडी हैं, प्रिपेयर्ड हैं। सेहत, नसों की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है, तो दिन एक बैलेंस वे में जाएगा। उपाय यह है कि आपको ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करते हुए सूर्यदेव का जल अर्पण करना है। शुभ अंक है सात, कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। सर कर्क, दिन ठीक ठाक सा है। आपसे मैं यही कहूँगा कि जो कॉन्फिडेंस कम हो गया है, इस पर काम कीजिए। आपको समझ नहीं आ रहा एग्जैक्टली आजकल कि करना क्या है, किस डायरेक्शन में अपने लाइफ को लेके जाना है, और गलत लोगों से सलाह ले रहे हैं। इन्फ्लुएंस बहुत जल्दी हो जाते हैं। जल तत्व की राशि है, समझना चाहिए कि कौन अपना है कौन पराया है। ये आपकी जो समझ है ये कहीं ना कहीं आपकी गायब से दिख रही है आजकल। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल मत कीजिएगा, थोड़ा सा जीवन में आज बैलेंस रखिएगा। करियर, फोकस अच्छा बना के रखिए क्योंकि कुछ गलतियां हो सकती हैं। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे दिन अच्छा दिख रहा है, पैसा आ सकता है, लाभ हो सकता है। लव लाइफ बहुत जल्दबाजी रहेगी, कुछ भी इम्पल्सिव होकर मत कहिएगा। वैवाहिक जीवन आज बंधन सा लगेगा और शायद पिछले कुछ दिनों से ऐसा लग रहा है, वैवाहिक जीवन एकदम बंधन सा आपको लग रहा है कि आप बंद से गए हैं इस जीवन में। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा निराश करने वाला दिन रहेगा। जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आज ये कार्य हो जाएगा वो शायद नहीं हो पाएगा। सेहत, स्लीप डिसऑर्डर तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तो ठीक है, आज का दिन आपके लिए ओवरऑल कुछ रुकावटें अवश्य लेकर आ सकते हैं, लेकिन कुछ बहुत महत्वपूर्ण कार्य भी आपके बन सकते हैं अगर आपने थोड़ा फोकस किया तो। आपके लिए उपाय ये है कि आपको सूर्य चालीसा का एक बार पाठ करके सूर्य महाराज को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। लियो सिंह, आपके लिए दिन अच्छा है लेकिन डिसाइसिव नहीं हो पा रहे। कभी कभी ऐसा होता है कि दो तीन चीज़ें सामने आ जाती हैं, दो तीन अपॉर्चुनिटी सामने आ जाती है, तो हम समझ नहीं पाते किसको अपनाएं किसको नहीं। थोड़ा बातचीत कीजिए, जो भी प्रॉब्लम आ रही है, जो भी डिसीजन लेना है वो आप ले पाएंगे, किसी से सलाह मशवरा कर लीजिए। आज ओवर थिंकिंग से थोड़ा बचिएगा और घर में अगर माहौल ख़राब हो गया है उसको ठीक करने का प्रयास कीजिए। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल मत कीजिएगा, थोड़ा अपनी सेहत पर ध्यान दीजिए। करियर के हिसाब से वाणी में बहुत सरलता रखिएगा। आज व्यंग्यात्मक वाणी कार्यक्षेत्र में बिल्कुल उपयोग नहीं करनी। बिजनेस बिजनेस में आज का दिन ठीक है, कोई अपॉर्चुनिटी हाथ से निकल गई थी वापस आ सकती है। लव लाइफ बहुत अच्छा दिन है चीज़ों को सुलझाने के लिए। प्रॉब्लम्स आ रही हैं आज, बहुत आराम से चीज़ें सुलझ सकती हैं। वैवाहिक जीवन यहाँ पे थोड़ा सा कमिटमेंट की कमी दिख रही है। स्टूडेंट्स, धैर्यपूर्ण दिन आपको बिताना है, कुछ भी जल्दबाजी से नहीं करना। सेहत के हिसाब से पेट के रोग सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, तो कहीं ना कहीं फोकस थोड़ा सा डगमगा सकता है। उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का एक बार पाठ करके सूर्य महाराज को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका तीन, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कन्या वर्गो, आज का दिन आपके लिए वैसे ठीक ही है, बस एक चीज़ आपसे कहूँगा कि अपॉर्चुनिटी जो आती है उसका लाभ उठाया कीजिए। अभी ऐसा हो रहा है कि कुछ अच्छा होने भी वाला होता है तो थोड़ा सा डर जाते हैं, सहम जाते हैं या कॉन्फिडेंस शेक हो जाता है, इसलिए कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटी का भी लाभ नहीं उठा पाते। थोड़ा कंफर्ट जोन से निकलने का प्रयास कीजिए। अपने जीवन में बाउंड्रीज लाइए कि हर व्यक्ति का एक सीमा होनी चाहिए कि वो आपके जीवन में कितना दखल अंदाजी कर सकता है। वो भी कहीं ना कहीं आपके जीवन में थोड़ी सी गायब सी हो गई है, तो एक सीमा बांधिए कि हाँ इसके आगे आपको नहीं आना। कोई अगर ऐसा कर रहा है तो उसको मना कीजिए।
इन्वेस्टमेंट बिल्कुल मत कीजिएगा आज, थोड़ा अपने फाइनेंशियल स्टेबिलिटी पर ध्यान दीजिए। करियर के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है, शुभ दिन है, लाभकारी दिन है। बिजनेस, बिजनेस में भी दिन ठीक ही है, लेकिन अपने बिजनेस के जो सीक्रेट्स हैं, जो डिटेल्स हैं, वो किसी से आज शेयर मत कीजिएगा। कोई आपसे कुछ पूछता भी है तो आपको ज़्यादा बताना नहीं है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, यहाँ पे दिन बहुत शुभ दिख रहा है, एक अच्छा माहौल रहेगा दोनों के बीच में। वैवाहिक जीवन थोड़ा कम बोलिएगा और थोड़ा सच बोलिएगा, ज़्यादा चीज़ों को आज घुमा फिरा के मत बोलना। स्टूडेंट्स थोड़ा डिल्यूजनल सा दिख रहे हैं, भ्रमित से दिख रहे हैं, इस पर काम करना पड़ेगा। एक क्लैरिटी की कमी है सेहत के हिसाब से, नसों की प्रॉब्लम सर्वाष्टक के हिसाब से आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है, तो ठीक है, दिन ओवरऑल आपका नॉर्मल सा जाएगा। उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का दो बार पाठ करके सूर्य महाराज को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। लिब्रा, अपनी ऊर्जा पर थोड़ा काम कीजिए। अपनी ऊर्जा को आप खंडित कर देते हैं, अपने फोकस को ख़राब कर देते हैं और इसके कारण बार बार भ्रमित हो जाते हैं। दो दिन, तीन दिन, एक हफ्ता बहुत अच्छा किया सब कुछ, फिर अचानक वही जिसको कहते हैं कि ढाक के तीन पात। तो ऑब्वियसली आसान नहीं होता क्योंकि हम सबके जीवन इतने आजकल बिजी हैं, डिस्ट्रैक्टेड हैं, लेकिन थोड़ा सा एक बैलेंस लाने का प्रयास आपको करना ही पड़ेगा कि एक कंटिन्यूटी बनी रहे। आज ज्ञानवर्धन का दिन है, लेकिन सेहत का थोड़ा सा ध्यान अवश्य रखिएगा। यात्रा के योग आज अचानक से बन सकते हैं आपके लिए, ओवर थिंकिंग से बचना है। जहाँ तक करियर की बात है, कुछ जैसे मैंने कहा सीखने का दिन है, तो कोई स्किल अगर आप डेवलप करना चाहते हैं तो आज उसके बारे में विचार कीजिएगा, उस पर काम कीजिएगा। बिजनेस, रियल एस्टेट से जुड़ा कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, गुस्सा दिख रहा है, थोड़े झगड़े हो सकते हैं। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे सब कुछ ठीक है, प्रॉस्पेरिटी भरा दिन दिख रहा है। स्टूडेंट्स, बहुत शुभ दिन है आज का स्टूडेंट्स के लिए। सेहत के हिसाब से आ, पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, तो यात्रा के योग अचानक से बन सकते हैं। उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। स्कॉर्पियो, वृश्चिक, आज का दिन आपके लिए वैसे तो ठीक है, धन भी आ सकता है, लेकिन ओवर थिंकिंग बहुत रहेगी। कोई अगर आपकी रिसेंटली बहुत तारीफ कर रहा है ना, तो ये समझ जाइएगा कहीं ना कहीं उस व्यक्ति का कुछ मतलब है उसके पीछे, क्योंकि ऐसा होता भी है जब अचानक से कोई व्यक्ति आपकी जो वैसे कुछ नहीं कहता था, वैसे नुक्स निकालता था, लेकिन अब अचानक से अगर वो आपकी तारीफ़ें करने लगा है तो समझ जाइएगा, संभल जाइएगा, हो सकता है उसका कुछ अपना मतलब हो जो निकालना चाहता है। थोड़ी इमेच्योरिटी झलक रही है, दिन अच्छा है लेकिन ओवर थिंकिंग और इमेच्योरिटी ये थोड़ा परेशान करेगी। आ, घर के बड़ों से अगर संबंध बिगड़ गए थे तो उनको ठीक करने का आज दिन है, इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा अपने व्यवहार पर ध्यान दीजिएगा, अनप्रोफेशनल होते हुए दिख रहे हैं आज, इस पर काम कीजिएगा। बिजनेस, कोई कार्य टकरा था किसी की मदद से पूरा हो सकता है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, दिन आज का ठीक है, थोड़ा रोमांस का फैक्टर बढ़ाइएगा। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा दिन है, कंपेटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। स्टूडेंट्स, वाणी पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा, वाणी <clears throat> और कम्युनिकेशन दोनों ही आपकी थोड़ा बिगड़ जाती है, और कम्युनिकेशन स्किल्स पर भी काम कीजिए। जहाँ तक सेहत की बात है, नसों के रोग सर्वाष्टक में आपका धन स्थान अत्यंत बली है तो ठीक है, धन के संबंध में आज का दिन अच्छा ही दिख रहा है। उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका टू, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। धनु, गुस्सा बहुत रहेगा, दिन बहुत अच्छा है लेकिन गुस्सा बहुत रहेगा। पैसा आ सकता है, कार्य बन सकते हैं, लेकिन गुस्से पे कंट्रोल कीजिएगा। बहुत फ्रस्ट्रेशन है जो शायद गुस्से में कन्वर्ट हो रही है, लेकिन आज का दौरा जो गुस्सा है वो संबंधों में प्रॉब्लम ला सकता है। इवन आपकी सेहत भी उसके कारण, अगर आपको कुछ ऐसी प्रॉब्लम है, स्ट्रेस ज़्यादा रहता है, बीपी ज़्यादा है, तो वो आपकी सेहत भी बिगाड़ सकता है। तो आज का गुस्सा थोड़ा हानिकारक हो सकता है, तो गुस्से पर कंट्रोल कीजिएगा। अपने कम्युनिकेशन पर ध्यान दीजिए, समझिए कि कौन व्यक्ति आपका अपना है, कौन पराया है। इन्वेस्टमेंट आज मत कीजिएगा, अच्छा दिन नहीं है। एक्सेप्टेंस थोड़ा अपने जीवन में लाइए। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे दिन ठीक ही दिख रहा है। बिजनेस के हिसाब से अपने संबंध अपने संबंधों पर काम कीजिए, अपने व्यवहार पर काम कीजिए। अगर आप स्पेशली क्लाइंट हैंडलिंग करते हैं खुद ही, तो उस पर काम कीजिएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, चीज़ें यहाँ पे ठीक दिख रही हैं। इमोशनल कंपैटिबिलिटी थोड़ी बहुत रहेगी। वैवाहिक जीवन यहाँ पे प्रॉब्लम्स दिख रही हैं। एक बंधन सा लगेगा आपको अपना वैवाहिक जीवन। कभी कभी होता है, इसको ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना चाहिए। स्टूडेंट्स, अपने कम्युनिकेशन स्किल्स पर काम कीजिए। सेहत के हिसाब से, पेट के रोग सर्वाष्टक के हिसाब से आपका प्रथम स्थानीय अत्यंत बली है तो ठीक है, ओवरऑल आज का दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का दो बार पाठ करके सूर्य महाराज को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कौन मकर, आज का दिन ठीक है, बस थोड़ा अपने ऊपर विश्वास बढ़ाइए, धैर्य लेकर आइए। गलत जगह पर धैर्य खो बैठते हैं और इसका खामियाजा भी भुगतते हैं। आज कुछ अचानक से लाभ हो सकता है, थोड़ा ब्रेक लीजिए। मेंटली या फिजिकली अगर थोड़ा टायर्ड फील कर रहे हैं तो ब्रेक लीजिएगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है मत कीजिएगा, थोड़ा अध्यात्म की तरफ जाइए। जहाँ तक करियर की बात है, आपके भोलेपन का फ़ायदा उठाया जा रहा है, ज़्यादा विश्वास मत किया कीजिए लोगों पर। बिजनेस बहुत बिजी दिन रहेगा। अगर बिजनेस आपका संडे को भी खुला होता है तो बिजी दिन का काफ़ी रहेगा, लेकिन अच्छा रहेगा। लव लाइफ, एक टेंशन क्रिएट हो रही है बहुत, इसके कारण क्या है ये समझना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन, बहुत चीज़ें आप डिले कर रहे हैं कि कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, इसके कारण क्या है, एक इम्पेशंस दोनों के बीच में ही क्रिएट हो रहा है। इसके कारण एक लैक ऑफ कम्युनिकेशन दोनों के बीच में आ रहा है, तो इस पर काम कीजिए, चीज़ों को डिले मत किया कीजिए। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, जो स्टूडेंट्स जिनका कोई आज एग्ज़ाम आदि है तो उसमें बहुत अच्छा उनका रिजल्ट या परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तक आने के, जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है, खर्चे थोड़े बढ़ सकते हैं। उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का दो बार पाठ करके सूर्य महाराज को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कुंभ, दिन बहुत अच्छा है लेकिन बहुत कंफ्यूज रहेंगे।
थोड़ा सा आज बैलेंस रखिएगा, कुछ बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। दिन जैसा मैंने कहा लाभकारी ही दिख रहा है, पैसा भी आ सकता है, लेकिन कुछ भी बड़ा डिसीजन लेने से पहले सोच लीजिएगा, अपने अंतर्मन को सुनिएगा, विचार कीजिएगा, तभी कुछ कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। घर में भी खुशियाँ आती हुई दिख रही हैं। दिन अच्छा है, लेकिन कन्फ्यूजन तंग करेगी। करियर के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है। अगर आप कम्युनिकेशन बेस्ड कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। बिजनेस थोड़ा जागरूक होना पड़ेगा, थोड़ा जगना पड़ेगा। अपॉर्चुनिटीज़ हाथ से निकल जाती हैं। लव लाइफ के हिसाब से अपने पार्टनर के नेचर को समझने के लिए दिन अच्छा है। वैवाहिक जीवन आज का अच्छा ही दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। वाणी पर थोड़ा नियंत्रण रखिएगा। स्टूडेंट्स, कोई आपका एग्जाम आदि आदि आज है तो बहुत अच्छा उसमें आप करेंगे। सेहत, पेट के रोग, सर्वाष्टक आपका लाभ स्थान बली है, तो ठीक है, दिन कुछ ना कुछ लाभ देकर जाएगा। उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का दो बार पाठ करके सूर्य महाराज को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। पाइसिस मीन, दिन वैसे तो ठीक है, थोड़ा सा अपनी मानसिक सेहत का ध्यान दीजिए और किसी पे ज़्यादा डिपेंडेंट मत रहिए, एक्सपेक्टेशन ज़्यादा मत रखिए और सेहत पर बहुत ध्यान दीजिए। सेहत बार बार ऐसा लग रहा है कि आपका एक नेगेटिव, एक ऐसा ऐसी चीज़ है जिस पर आप शायद थोड़ा काम नहीं कर पा रहे, तो अपनी सेहत पर काम कीजिए। दिन अच्छा है, भाग्यशाली दिन है, कार्य पूर्ण होंगे और कुछ कार्य अटक रहे थे या क्लैरिटी नहीं आ रही थी उसके संबंध में भी क्लैरिटी आ सकती है। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, आज मत कीजिएगा। <clears throat> जीवन में एक बैलेंस की कमी है हर चीज़ में। 80% कार्य हो जाते हैं, फिर उसको दोबारा डिले कर देते हैं। ये कहीं ना कहीं आपकी ही गलती हो रही है। तो कार्य को पूर्ण करने की एक आदत डाल लीजिए। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे चीज़ें ठीक ही दिख रही हैं। अगर नई जॉब ढूंढ रहे थे तो उसके लिए आज का दिन अच्छा है। बिजनेस, आप ज़्यादा विश्वास आज किसी पर मत कीजिएगा, भले कोई भी हो, विश्वास आज ज़्यादा मत कीजिएगा। लव लाइफ, थोड़ा अपने पार्टनर के लिए प्रेजेंट रहा कीजिए, मतलब कि उन, उनके साथ समय बिताया कीजिए, इसकी कमी दिख रही है। वैवाहिक जीवन अच्छा दिन है, लेकिन पैसों को लेकर कोई बहस हो सकती है, इसलिए पैसों की बातचीत मत कीजिएगा। स्टूडेंट्स, आपको थोड़ा सा अपने कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ साथ अपने पूरे जीवन को ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, अपने स्टूडेंट लाइफ को ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे कमी दिख रही है। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो अपने जीवन को, अपने आने वाले कुछ दिनों को ऑर्गेनाइज करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आज से चीज़ें सही डायरेक्शन में जा सकती हैं अगर आप अपने आप को ऑर्गेनाइज रखेंगे तो। आपके लिए उपाय ये है कि आपको ओम भास्कराय नमः मंत्र का जाप करना है जब आप सूर्य महाराज को जल अर्पण कर रहे होंगे। शुभ अंक है आपका टू, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। तो ये था सोलह अप्रैल का Rashifal. चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।